नमस्कार, मैं हूँ शिवानी Chak de Cricket में आपका स्वागत है। आज है 11 अप्रैल, दिन सोमवार। चलिए बढ़ते हैं आईपीएल से जुड़ी 15 बड़ी खबरों के साथ। 20 ओवर नहीं खेल पाई केकेआर। दिल्ली कैपिटल्स ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी आईपीएल 2022 के 19वें मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स को 44 रन से हरा दिया। मुंबई के ब्रेबोर्न स्टेडियम में खेले गए इस मैच में केकेआर के कप्तान श्रेयस अय्यर ने गेंदबाजी का फैसला किया। पहले बल्लेबाजी करते हुए दिल्ली कैपिटल्स ने 20 ओवर में पाँच विकेट पर 215 रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करने उतरी कोलकाता नाइट राइडर्स की पूरी टीम 19 ओवर चार गेंद में एक सौ इकहत्तर रन पर पवेलियन लौट गई। हेटमायर के धमाल के बाद चहल का चौका, राजस्थान ने लखनऊ को तीन रन से हराया। राजस्थान रॉयल्स ने आईपीएल 2022 के 20वें लीग मैच में लखनऊ सुपर जायंट्स को तीन रन से हरा दिया। राजस्थान की ओर से रखे गए एक सौ छियासठ रनों के लक्ष्य का पीछा करने उतरी लखनऊ सुपर जायंट्स टीम आठ विकेट पर एक सौ बासठ रन ही बना सकी। उसकी ओर से विकेटकीपर क्विंटन डिकॉक ने बत्तीस गेंदों पर उनचालीस रन बनाए। राजस्थान की ओर से युजवेंद्र चहल ने चार, जबकि ट्रेंट बोल्ट ने दो विकेट चटकाए। विजयी रथ पर सवार गुजरात की भिड़ंत आज होगी हैदराबाद से। सनराइजर्स हैदराबाद ने आखिरकार अपना खाता खोल लिया है, लेकिन अब उनके सामने है आईपीएल 2022 की इकलौती अविजित टीम गुजरात टाइटंस। दोनों टीमों के बीच सोमवार यानी आज मुकाबला होना है और गुजरात के विजय रथ को रोकने के लिए हैदराबाद को एड़ी चोटी का जोड़ लगाना होगा। यह मुकाबला आज शाम साढ़े सात बजे से होगा। अनुज रावत को लेकर डुप्लेसी ने कहा, वो भविष्य का बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है। मुंबई के खिलाफ ताबड़तोड़ छक्के मारने वाले अनकैप्ड खिलाड़ी बैंगलोर की तरफ से खेलने वाले अनुज रावत के बारे में बैंगलोर के कप्तान डुप्लेसी ने कहा, वह इस समय जिस तरह से खेल रहा है वह शानदार है, वह भविष्य के लिए बहुत अच्छा खिलाड़ी है। उन्होंने कहा, वह मैदान पर जज्बा दिखाता है और भविष्य के लिए बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है। इस समय यह युवा हमारे लिए बहुत बढ़िया खेल रहा है। हर्षल पटेल की बहन का हुआ निधन। दैनिक जागरण की एक रिपोर्ट के मुताबिक बेंगलोर के तेज गेंदबाज हर्षल पटेल ने अपनी बहन को खो दिया है, जो काफ़ी समय से ठीक नहीं थी। यह खबर सुनने के बाद हर्षल बायो बबल से बाहर निकल गए। घरेलू क्रिकेट में हरियाणा का नेतृत्व करने वाले इकतीस वर्षीय हर्षल पिछले दो वर्षों में सबसे बेहतर क्रिकेटरों में से एक रहे हैं। विराट कोहली के बल्ले से निकलने वाले शतक की दीवानगी। कोहली के शतक का इंतजार कर रही एक फीमेल फैन ने पोस्टर के जरिए बताया कि जब तक कोहली इंटरनेशनल क्रिकेट का इकहत्तरवां शतक नहीं लगाएंगे तब तक वह डेट पर नहीं जाएगी। यह फैन मुंबई के खिलाफ मैच में विराट कोहली की चीयर्स करते हुए दिखाई दी। हरभजन का बयान सोशल मीडिया पर हो रहा वायरल। रिटायरमेंट के बाद क्रिकेट एक्सपर्ट्स बन चुके हरभजन सिंह ने एक ऐसा बयान दिया है जो शायद धोनी के फैंस को पसंद नहीं आए। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें हरभजन सिंह धोनी को लेकर कहते हैं, जब ऑस्ट्रेलिया वर्ल्ड कप जीतती है तो हेडिंग आती है कि ऑस्ट्रेलिया ने वर्ल्ड कप जीता, लेकिन जब भारत वर्ल्ड कप जीतता है तो हेडिंग आती है कि महेंद्र सिंह धोनी ने वर्ल्ड कप जिता दिया, तो बाकी दस वहाँ लस्सी पीने गए थे।
बाकी दस ने क्या किया? गौतम गंभीर ने कह दिया था, ये टीम गेम है और अगर आपके ग्यारह खिलाड़ी खेल रहे हैं तो उनमें से अगर सात आठ अच्छा खेलेंगे तो आपकी टीम आगे जाएगी। आईपीएल 2022 में उदयपुर के तपन शर्मा का जलवा। इंडियन प्रीमियर लीग में राजस्थान के क्रिकेटर्स का जलवा तो खूब दिखता है। जब आईपीएल 2022 में उदयपुर के तपन शर्मा की अंपायरिंग चर्चा में है। तपन बीसीसीआई की अंपायर लिस्ट में शामिल हैं। तपन ने साल 2021 के सीज़न में आईपीएल में कुछ मुकाबलों में अंपायरिंग की थी। 2013 में वे ऑस्ट्रेलिया के भारत दौरे और राजस्थान रॉयल्स के जयपुर में हुए मुकाबलों में बतौर अंपायर अपनी प्रतिभा का लोहा मनवा चुके हैं। इसके साथ ही तपन महिला इंटरनेशनल क्रिकेट और अंडर 19 क्रिकेट में भी अंपायरिंग कर चुके हैं। जहीर खान का विश्वास एक जीत के बाद टीम लय में आ जाएगी। मुंबई इंडियंस के गेंदबाजी कोच जहीर खान इस बात से वाकिफ हैं कि लगातार मुंबई इंडियंस हार से खिलाड़ियों में खुद को लेकर संदेह हो सकता है। भारत के पूर्व तेज गेंदबाज जहीर खान ने कहा कि अभी 11 लीग मैच और होने हैं, हमें वापसी करनी होगी। आपने इस टूर्नामेंट में देखा है कि टीमें लगातार हार या जीत रही हैं, या सिर्फ पहली जीत दर्ज करने की बात है, उसके बाद टीम लय में आ जाएगी। तेवतिया का उपनाम आइसमैन रखा जाना चाहिए। राहुल तेवतिया द्वारा मैच के आखिरी दो गेंदों पर दो छक्के मारकर गुजरात टाइटंस को जीत दिलाने पर सुनील गावस्कर ने कहा कि उनकी नसों में क्या बह रहा है, यह खून नहीं है, बर्फ है। उन्होंने कहा, तेवतिया का उपनाम आइसमैन रखा जाना चाहिए। बकौल गावस्कर, ऐसी परिस्थिति में अगर कोई गुजरात को जीत दिला सकता था तो वह तेवतिया ही थे। हैदराबाद के कप्तान विलियमसन ने कहा, हम सुधार करना चाहते हैं। हैदराबाद के कप्तान विलियमसन ने कहा कि आप जो भी मैच खेलते हैं वह कठिन होता है, हम सुधार करते रहना चाहते हैं। हालांकि यह हमारी पहली जीत है, हमें कुछ चीज़ों को देखना होगा जो हमने पिछले मैच में सही किया था। शांत रहना और काम करते रहना, हमें स्मार्ट क्रिकेट खेलने पर ध्यान केंद्रित करना होगा। बुमराह का समर्थन न करने से होगा नुकसान। भारत के पूर्व क्रिकेटर इरफान पठान का मानना है कि मुंबई इंडियंस अभी भी आईपीएल 2022 में वापसी करने में सक्षम है, लेकिन जसप्रीत बुमराह के अलावा एक गुणवत्ता वाले तेज गेंदबाज की अनुपस्थिति से पांच बार के चैंपियन को बुरी तरह नुकसान हो रहा है। इरफान ने स्टार स्पोर्ट्स पर क्रिकेट लाइव पर कहा कि मुंबई इंडियंस इस तरह की परिस्थितियों में वापसी करना जानती है। उन्होंने इससे अतीत में 2014 और 2015 में किया है। आईपीएल 2015 में वे एक समान स्थिति में थे और खिताब जीतने के लिए पीछे से आए थे। पृथ्वी शॉ ने कोलकाता के गेंदबाजों को फोड़ा। शानदार फॉर्म में चल रहे पृथ्वी शॉ ने उनतीस गेंदों में इक्यावन रन की पारी खेली, सात चौके और सात छक्कों की मदद से 50 पूरी की। वे कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ पहली गेंद से हावी रहे। हालांकि 50 बनाने के बाद ही वह अपना विकेट गंवा बैठे। पृथ्वी को वरुण चक्रवर्ती ने क्लीन बोल्ड कर मैदान से बाहर का रास्ता दिखाया।
विराट के आउट देने के फैसले पर बढ़ा विवाद। विराट कोहली 48 रन पर बल्लेबाजी कर रहे थे। वह उन्नीसवां ओवर लेकर आए ब्रेविस की पहली ही गेंद पर वह एलबीडब्ल्यू आउट हो गए। आरसीबी ने विराट कोहली के साथ एमसीसी के नियम की तस्वीर पोस्ट करते हुए लिखा, हम एलबीडब्ल्यू के फैसलों के लिए क्रिकेट के एमसीसी कानूनों के माध्यम से पढ़ रहे थे और यहाँ हमने पाया दुर्भाग्यपूर्ण है कि विराट कोहली को शानदार पारी के बाद निराश होकर वापस लौटना पड़ा। रवि शास्त्री ने सूर्य कुमार यादव की तारीफ में पढ़े कसीदे। भारत के पूर्व मुख्य कोच रवि शास्त्री ने आईपीएल दो हज़ार बाईस के मैच में आरसीबी के खिलाफ और सूर्य कुमार यादव की पारी की प्रशंसा की है। शास्त्री ने स्टार स्पोर्ट्स को बताया, वह जितने तरह के शॉट खेलते हैं यह एबी डिविलियर्स ने अपने समय में किया था। आपको क्रिकेट में उनके जैसा खिलाड़ी नहीं मिलेगा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है कि आपको क्या लगता है आज के आईपीएल मैच में अब तक के मैचों में विजयी रही गुजरात की टीम को हैदराबाद हरा पाएगी? अपना जवाब में कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए बस इतना ही। क्रिकेट की तमाम खबर और रिकॉर्ड्स के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Chak de Cricket. धन्यवाद।